चलिए स्टुडेंस न्सीयर्टी में एकसराइस 12.1 ए रेलेटेटर टू सरकल में कुश्य नमर्ट 3 लेते हैं और कुश्य नमर्ट 3 में आपको क्या बोल रहा है एक ऐसा फीगर दिया हुआ है बोल रहा है इन फीगर 12.3 डिपक्स और आर्करी टागेट मार्केट विद इस और ओरी मांग विद इट्स फाइब स्कोरिंग रिजन फ्रॉम दे सेंटर आउट वर्ट ऐस गोल्ड रेड ब्लू ब्लू ब्लाक और वाइट ठीक है तो यह कार्करी आज वी टागेट है कोई बच्छों जस पर तीर से इसा निशाना लगाते हैं वाला गेम हो रहा होगा कोई इसमें आप पांच रिजन ने देखो ये गोल्ड रिजन ये रेड है ये ब्लू है ये ब्लाक और ये वाइट है तो इनके आपको इन रिजन के आपको एरिया बताने लेकिन कुछ दिया हुआ है देखे रहा है कि दर डाइमेटर आप दो रिजन रस्पेक्टिव ली 21 cm and each other band is 10.5 cm wide find the area of the five scoring regions okay तो देखे बच्छों यहाँ पर आप ज्ञान दे तो गोल्ड स्कोर रिजन का जो डाइमेटर है वो कितना है 21 cm अपड़ी यहाँ से डामेटर है वो कितना है 21 cm यानिके यह वाला जो डाइमेटर है बच्छों यह डामेटर समझते होना रेडिस का होता है तो रेडियस अगर निकालना होगा तो डाइमेटर को टू से डिवाइड लाएंगे ठीक है तो यह वाला जो डाइमेटर हो कितना है 21 cm ठीक है अब हमें काम करते है समझी जरा यह जो पहला सरकल दिख रहा है इसको हमने नाम दिया सी टू तीसरा सरकल जो दिख रहा ह अब बोल्ड रिजन का डाइमेटर दिए 21 तो इसका रेडियस आप निकाल लोगे ठीक है सीवन का रेडियस हम दिखाएंगे किससे इसी फिगर में पर दिखा देते हैं सीवन का रेडियस हम दिखाएंगे आर बन से ठीक है और यह ज़िए टू रेडियस सीटू सरकल इसका अर जोर्त विए अहां पर हम दिखा देते हैं आपको ठीक है आप यहां पर मैं पास जगा नहीं है तो यहां पर मैं निक देता हूं ठिक यह आरवन का वैलू कितना है 10.5 अब जान से चेक करिए बच्छो क्या की आगे उन्होंने क्या बोलाएं इच अधर बैंड 10.5 सेंटीमेटर वाइट यह जो बैंड दिखते हैं गोल्ड के बाद आपको यह जो बैंड दिखते हैं जो चॉड़ी पट्टी दिखती है आपको यह कितनी चॉड़ी यह 10.5 यह यह जो जाएगा यहां से यहां से यहां तक तो क्या है 10.5 और यहां से यहां तक तो हो जाएगा यहां से यहां से लेकिए यहां तक तो आर्टू हो गया आर्टू में अगर आप 10.5 आट कर देंगे तो आर्ट्री आ जाएगा यह जो है वो कितना आ गया 31.5 इसी तरीके से बच्छो फोर्थ सर्कल का यहां से लेकिए यहां तक फोर्थ सर्कल का रडियस का है आर्टू और यह कैसे निकलेगा बच्छो यह निकलेगा तो 31.5 में 10.5 अठां करें तो 31.5 में 10.5 हम अठ करेंगे तो कितना जगा हमारे पास नहों यह लगा 242 ठेके तो आपके तो कितना होगे आपके पास 42 सेंटीमेटर ज़्याद रखीगे इसी तरीके से फिफ्फ सर्कल का रेडियस कैसे निकले का पॉइंट पॉइंट फाइट करें एक फिफ्ट सर्कल का रेडियस जो होगा वोगा 42.0 प्लस 10.5 10.5 तो कितना हो जागा बच्छों यहां हो जागा आपके पास 52.5 cm तो यह जागा 52.5 cm अब समझों सबसे पहले मैं एरिया निकालने आनों किसका गोल्ड रिजिन का तो जो गो बच्राइब लेटेट अरो डिजन वाल गोल्ड गोल्ड नोर एंट फाइब आरवां कितना है तो पाई आरवन का स्कृईर यानिके पाई और आर वन तना टैन पोइंट वैड गए 10.5 तो तेन पोईंट फाइफ का इसक्वैर यानिके यह जागा पाई की वैलों रग दीज सब्सक्राइब करना है तो यहां पर मैं करता हूं का यूज की टाइम वेस्ट होगा आप कल्कुलेशन खुद से करिए ठीक है सब्सक्राइब करता है तो यहां पास 346.5 सेंटीमेटर इसक्राइब कि अगर आपको रेड रिजन का एरिया निकालना है यह देखिए रेड रिजन नहीं यह वाला ठीक है सब्सक्राइब कैनला इसफिंट अंधर रिजन का एरिया क्रोंग अरहीं यह सबयाएं तो सीडू का एरिया ख़ागा बच्छों सीडू का एरिया हो जागा पाई r2 स्कुर्ए माइनस यूखी यह सेकेंड सेर्कल जो एसी टू इसके लिए रेडियस के आई टू यहां से यहां थे 24 6.5 अर किया और सवर्व कृमने दोड़ा आ हमारे को पया है कृतना है तो मैं तोफया कहा हिसना, Si Grrr 20 वन सब्सक्राइक है क्टि वन टॉन को पर रहुगे रहुग है थी टूपल writes 1221 minus 346.5 इसको solve करो 7 में जा 7 7 3 221 ठीक है अब इसको आप को मुल्टिप्लाई करने है बेच्छो यह होगे 22 into 3 236 minus 346.5 अब इसको solve कर लिजे ठीक है मैं काल को लेतर से करता हूं तिया जागा कितना 10 22 2 x 63 मिया आगे आपके पास 1386 1386-346.5 और यहां से अंफर आए का आपके पास किया 1386-346.5 1039 1039.5 cm2 ठीके बच्चों तो यहाँ आपके पास एरिया किसका एरिया रैग रिजन का तो एरिया आपके पास आ गया किसका तो पहले इतना कर लीजे फिर में आगे करता हूँ इसको कर लीजे आप एरिया ओफ रेड रिजिन भी आ गया ठीक है अब यहां से एक चीज और याद रखेगा बच्चो धिहान से चेक करिए पाई आर्टू स्क्वाइर यही तो है से टू यही तो है तो अभी हमको काम पड़ेगा ठीक है तो हम आपको पहले दिखा देते हैं क्या किसी टू का में एरिया निकाल चुके है 1386 सेंटीमिटर स्क्वाइं ठीक है सी टू मतलब इस सर्कल का हम एरिया निकाल चुके है ठीक है अब हम आगे करते हैं इसको सॉल्फ द ठीक है् इस पूरे सबकल यह तो ब्लाक है यार ऍधल रि की जैनी टो सॉरी फारी वानutनिय यह ब्लू कोसा है यह अई या माइनस सी टू और अभी अभी हमने आपको बताया था क्या सी टू आपका कितना है था 1386 उसको रख दीजे और यहाँ पर जो सी 3 आनिए पाई आर 3 इससे टार अभी अखेश लिक यहां तक यह तक य्यांद विद pesticide 3 1.5 का sq-23. 1386 तो यहां से आजेगा पाई के वैलेव 22.7 इंटू 31.5 का इसको मतलब 31.5 इंटू 31.5 माइनस 1386 इसको सॉल्व कर लेते हैं तो इसको आप अगर कैंसल करोगे तो 377 फोर्था 28 ओके और 748 और और यहां से कितना हमारे पास जाएगा 28 और 375-35 4.7 ओके बच्चों तो यह आ जागा हमारे पास कितना इसको हम कैल्कुलेट कर लेते हैं 4 यह कुछ गलती हुई शहा है 31.5 और 7 ओर 4.5 यह स्वरी पास पास 3118.5 माइनस 1386 ओके तो इसको हम माइनस करते हैं यहां से तो यह आ जाएगा 3118.5 माइनस 1386 दर इस 173 2.5 ओके तो एरिया ओफ ब्लू रिजन आ गया आपके पास क्या 173 2.5 cm2 ओके तो इतना करिए बच्छो फिर हम आगे कराते हैं आपको ठीक है एरिया ब्लू रिजन इस 173 2.5 cm2 ओके अब हमको क्या निकालना है एरिया ओफ ब्लैक रिजन अच्छा धियान रखेगा की एरिया ओफ थर्ड सर्कल जो आया है वो कितना आया है 3118 एरिया ओफ थर्ड सर्कल आया 3118.3118.5 cm2 इसकी अभी हमें जरुत पड़ेगे ठीक है चलिए अब क्या करेंगे हम ए ऐड्या अब ग्रेजन तो बात्चों ब्लैक विजिन कौन सा है ये वालग लग लेक रिजिन ठीक एल्जों इसका एरिया कैसे का लोगे यह फोर्ट संकल में से था 3 1 1 8.5 आया था अब यहां पर 4th radius लेंगी 4th radius कौन सा बच्छों यह देखिए यह 4th circle का radius ध्यान से चेक पर यह चोंगी आर फोर और आर फोर हमने यहां निकाला हुए 42 आया था याने कि पाई इंटू 42 का स्क्वायर माइनस 311 8.5 पाई के होगा 22.7 इंटू 42 इंटू 42 माइनस 311 8.5 और 7177 642 यहां सा आजाएगा कितना यहां सा जाएगा मारे पास इसको मुल्टिप्लाइगर के सॉल्फ कर लेते हैं तो 22 इंटू 6 इंटू 42 ती हो गया बच्छा आपके पास 5544 माइनस 311 8.5 और यह जो आया है यह क्या है 4th circle का एरिया है तो ध्यान रखना है हम को इसको फोर सरकल का एरिया अभी काम पड़ेगा हमको यह हो गया 5544 सेंटीमीटर स्क्वाइर बस अब इसको कुछ नहीं करना माइनस कर लेते हैं ठीक है बच्छों तो यह हो गया माइनस 5544 माइनस 311 8.5 तो तो देट इस इस टूफ फॉर तूफ़ पॉइंट फइफ सेंटीमेटर स्कॉरर तो एरिया आफ ब्लैक रिजन आ गया बचू कितना एरिया ओफ ब्लैक रिजन आ आगे आपके पास 2425.5 सेंटेमेटर इसको करिए बच्छों फिर हम आगे कर आते हैं आपको तुक तो एरिया आप ब्लाइक रिजिन सूफ फॉर्ट तू फइफ पॉएट फाइफ सेंटीमेटर स्कॉर्ड बिल्कुल सही यह इंड आप तो समाधिके वे खुद कर सकते हो हना एरिया आप वाइट रिजन निकालने बच्छों तो एरिया आप वाइट रिजन सब्सक्राइब एक पर एक नाए था फाइव फाइव फोर फोर यहाँ से पाई और आप फिस्ट रेडियस कि अधने हैं से चक करें फिफ्ट रेडियस फिफ्टी टू हमने पहले निकाल लिए था तो यह जोजागा फिफ्टी टू का स्क्वायर माइनस 5544 और यह जोजागा तो यह हो गया अब इसको हम सॉल्स करते है यहां पर कुछ गलत निकाल है जो गलत निकाल है 430 इस कितना था बच्छो फॉर्टी टू तो में हम एट करेंगे 10.5 तो कितना आ जाएगा 52.5 आ जाएगा तो यहां 52.5 तो यहां 52.5 फिस्त रेलियस देहां रखिएगा तो देंगे 52.5 सेंटीमेटर 52.5 यहां 52.55 2.5 और इसको सॉल्स करेंगे 777 749 और 3 जाएगा 7500 35 यह जाएगा ठीक आप इसको सॉल्स करते है चो तो यहां सा आ जागा हमारे पास क्या 22 टू 7.5 टू 5 52.5 okay तो यह आगया आपके पास कितना 866 2.5 माइनस 5544 इस इक्वल्स टू तो माइनस करते हैं इसको 5544 यह आगया 811 811 8.5 cm2 तो देस एरिया ओफ वाइट रीजिन ओके बच्छों तो तो देस यूर आंसर लेट में चेक एट 311 यहां पर कुछ गर बढ़ वी है लास्ट वाले म हैं आंसर इस 311 8.5 एरिया ओफ ब्लैक रिजिन कितना आया है और टू फोर टू फाइफ पॉइंट फाइव ओ हो सॉरी यह गरवल हमसे हो वही है क्या कि कुछ गरवल हमसे हुई है अक्चल में हम जब वाइट में से ब्लैक को हटाएंगे ठीक है फोर सब्सक्राइब हटाने आप एरिया ओफ ब्लैक रिजिन इस में टू फोर्ट फवाइफ पॉइंट फईव यहां तक तो सही था ओके यहां पर शाइद कुछ गरवल होई है अब चुछ यहांसर मैंच नहीं कर रहा है तो हमें काम करते हैं या मैंने शाइद माइनस गलत किया है हां मैंने गलत माइन मैंने माइनस किया है sorry मेरे को माइनस सही से करना चाहिए गलत मैंने माइनस किया है 866 866 2.5-5544 that is 3118.5 सब्सक्राइब करना है अगर आपको ये इसका इसका एरिया निकालना होगा ये वान ये वान ये ठीक है ये जो मतलब मेंन टाइट में अब न्ता है इसका एरिया कैसे निकलेगा पाई आटू स्कौर माइनस पाई आर्वंस पर नहीं के बाहर वाले का एरिया माइनस अंदर बाले के विया ठेक है तो इस तरीके से आपने सको किया चलिह मिलते है नेक्स कोशन में कर प्रेस्कूल